जय हिंद साथियों, अंत्योदय सिविल सर्विस एकेडमी में आपका स्वागत है। आज हम 3 marker special सीरीज़ का वीडियो देखेंगे और modern history के ये क्वेश्चन रहेंगे। कुछ दिनों से वीडियो आ नहीं पाई थी, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा। और साथ ही वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप कॉपी पेन लेकर साथ में बैठ जाएं, क्योंकि आप इन मार्क्स के आधार पर 3 मार्कर का रोल MPPSC मुख्य परीक्षा में समझ सकते हैं। और साथ ही साथ यह ऐसा क्षेत्र है जो कि आपको 100% मार्किंग की पॉसिबिलिटी, संभावना लाता है। तो कृपया कर जो भी हम क्वेश्चन आपको करा रहे हैं वो नोट डाउन करते चलें। साथ ही यदि आप कहीं और से भी 3 मार्कर क्वेश्चन कर सकते हैं तो वह भी साथ में करते जाएं। और दूसरा अनुरोध यह है कि हमें प्रोत्साहन देने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही इस तरह की जो हमारी वीडियो हैं उनको अपने परिचितों तक या जिन लोगों को इनकी आवश्यकता है उन तक इसको शेयर करना भी ना भूलें। अब हम वीडियो स्टार्ट करेंगे। वीडियो आज हम यह 10 क्वेश्चन 3 मार्कर देखेंगे modern history के। पहला क्वेश्चन हमारा है बिरसा मुंडा, उपनाम इनका है धरती बाबा। देखिए प्रत्येक क्वेश्चन में हम मिनिमम 3, 4 और मैक्सिमम टाइम हमने 5 पॉइंट ही लिए हैं, जिनमें से आप, अ, 3 या 4 पॉइंट याद कर लीजिए और मिनिमम 3 या 4 पॉइंट देने की एग्ज़ाम में कोशिश भी आपको करना है। पहला हमने दिया उपनाम इनका धरती बाबा था। इन्होंने मुंडा विद्रोह जो कि 1899 में हुआ के नेतृत्वकर्ता भी यह थे। थर्ड पॉइंट हमने लिया है खूंट कुट्टी एक व्यवस्था उस टाइम होती थी जिसे सामूहिक कृषि भी बोलते थे, एवं मुंडारी व्यवस्था के यह संरक्षक थे। अर्थात इन्होंने सामूहिक कृषि जो कि खूंट कुट्टी कहलाती थी एवं मुंडारी व्यवस्था को प्रोत्साहन दिया। फोर्थ पॉइंट हमने इनका लिया है संसद में चित्रित एकमात्र आदिवासी, मतलब बिरसा मुंडा एक ऐसे आदिवासी हैं जिनका वर्तमान में संसद में चित्र है। और लास्ट पॉइंट हमने यहाँ लिया है झारखंड के राजकीय चिन्ह के प्रतीक भी बिरसा मुंडा जी हैं। सेकंड क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर मॉन्टेग्यू घोषणा। मॉन्टेग्यू घोषणा कब हुई? 20 अगस्त 1917 को हुई। दूसरा पॉइंट कहाँ पर की गई? तो हाउस ऑफ कॉमन्स में। यह मॉन्टेग्यू थे, इन्होंने की कहाँ पर? हाउस ऑफ कॉमन्स में। थर्ड पॉइंट है उद्देश्य, भारत में ब्रिटिश नीतियों का परिचय देना इसका उद्देश्य था। अर्थात किस तरह भारत में अंग्रेज शासन करना चाह रहे हैं, किस तरह की उनकी नीतियां हैं, यह बताने का प्रयास किसमें किया गया? मॉन्टेग्यू घोषणा द्वारा किया गया। फोर्थ पॉइंट है विशेषता क्या थी इसकी, इस जो घोषणा की गई इसमें क्या विशेषता थी? तो पहली बार उत्तरदायी सरकार की घोषणा की गई, अर्थात अंग्रेजों ने स्वयं को पहली बार उत्तरदायी सरकार के रूप में स्वीकार किया। दूसरी बात स्वशासी संस्थाओं का विकास, अर्थात स्वशासी संस्थाओं के विकास पर बल देने की बात यहाँ पर की गई। और फोर्थ, अ, लास्ट पॉइंट हमने लिया है तुलना, अर्थात किसने किस तरह इसकी तुलना की, मोंटेग्यू घोषणा को भारतीयों ने क्या कहा? तो भारत का मैग्ना कार्टा किन्होंने कहा? उदारवादी जो नेता थे उन्होंने इसे भारत का मैग्ना कार्टा माना। वहीं तिलक इस घोषणा से बखूबी वाकिफ थे, तो उन्होंने इसे सूर्य विहीन उषा काल कहा, अर्थात ऐसी सुबह जिसका कोई सूर्य उदय होने वाला ही नहीं है। थर्ड है व्यक्तिगत सत्याग्रह। तो इसमें क्या है, अवधारणा किनकी थी? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रारंभ गांधी जी द्वारा किया गया था। दूसरा पॉइंट हमने लिया है प्रारंभ कब किया गया इसका, तो यह 17 अक्टूबर 1940 को प्रारंभ हुआ। तीसरा पॉइंट स्थान, अर्थात कहाँ से यह प्रारंभ हुआ, तो पवनार आश्रम जो कि महाराष्ट्र में है, इसका प्रारंभ किया गया। फोर्थ, उद्देश्य क्या था, अब माफ़ कीजिएगा पवनार आश्रम एक बार आप चेक कर लीजिए कहाँ है, कंफर्म मुझे है नहीं एक्चुअली। उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध से भारत को अलग रखना। क्या उद्देश्य था, क्यों यह चला गया था? तो जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उससे भारतीय सैनिकों को एवं भारतीय नागरिकों को पृथक रखा जाए, यह व्यक्तिगत सत्याग्रह का उद्देश्य था। सत्याग्रही कौन-कौन थे? तो देखिए इस तरह के जो आपके 3 मार्कर क्वेश्चन हैं यह आपके प्री के फैक्ट भी कवर कराते हैं, जैसे कि प्रारंभ हमने बताया, इसका स्थान बताया, इसका किसने चलाया वो बताया, और सत्याग्रही भी इसका एक क्वेश्चन पहले पूछा भी जा चुका है MPPSC मुख्य परीक्षा में, तो सॉरी प्री परीक्षा में, प्रीलिम्स में यह पूछा गया था। तो इसके पहले सत्याग्रही थे विनोबा भावे, द्वितीय थे जवाहरलाल नेहरू और तृतीय थे ब्रह्मदत्त। इस तरह यह क्वेश्चन कंप्लीट होता है। फोर्थ क्वेश्चन है पील कमीशन गठन कब किया गया? अठारह सौ सत्तावन में इसका गठन किया गया था, जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात हुआ। उद्देश्य क्या था इसका? तो जो सेना थी अंग्रेजी सेना, उसका पुनर्गठन करना इसका उद्देश्य था। इसमें सेना को धर्म, जाति, संप्रदाय के आधार पर बांटा, अर्थात बांटने की इनकी प्रथा अठारह सौ सत्तावन से ही प्रारंभ हो चुकी थी। सेना में यूरोपियों की संख्या बढ़ाई गई, क्योंकि जो विद्रोह किया था वो भारतीय सैनिक अधिक होने के कारण हुआ। और फिफ्थ पॉइंट हमने लिया है बंगाल में एक अनुपात दो तथा मद्रास व मुंबई में एक अनुपात तीन में यूरोपीय व भारतीय सैनिक रखे गए, अर्थात बंगाल में एक भाग यूरोपीय होंगे व दो भाग भारतीय, एवं मुंबई व मद्रास में एक भाग यूरोपीय व तीन भाग भारतीय सैनिक रखे जाएंगे। फिफ्थ क्वेश्चन हमारा है सेवा सदन। सर्वप्रथम हम इसकी स्थापना देखेंगे। अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना की गई। स्थान क्या था? तो मुंबई, अर्थात बम्बई में इसकी स्थापना की गई। संस्थापक इसके थे बी एम मालाबारी। उद्देश्य क्या था? तो तीन उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य इसके थे कि पहला बाल विवाह का विरोध करना, विधवा पुनर्विवाह की वकालत करना और तीसरा सामाजिक शोषित महिलाओं का उत्थान करना, अर्थात जिन पर समाज द्वारा शोषण, जिनका समाज द्वारा शोषण किया गया, ऐसी महिलाओं का उत्थान करना इसका उद्देश्य था। सिक्स क्वेश्चन है हमारा एटक। इसका फुल फॉर्म हम देखेंगे सर्वप्रथम All India Trade Union Congress, इसका पूर्ण रूप हुआ। दूसरा तथ्य हम देखेंगे। स्थापना इसकी 31 अक्टूबर 1920 को की गई। प्रथम अध्यक्ष थे इसके लाला लाजपत राय। अन्य सदस्य की बात करें तो दीवान चिमनलाल, जोसेफ बैप्टिस्टा इसके अन्य सदस्यों में शामिल थे। और लास्ट इसका उद्देश्य क्या था, तो जो आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना पहले हो चुकी थी, मैं भारत का प्रतिनिधित्व करना, साथ ही साथ जो ट्रेड विवाद थे उनका भी एक मंच के रूप में यह कार्य भारत में करने लगा था। बारदौली सत्याग्रह कब हुआ था? 1928 में हुआ। नेतृत्वकर्ता सभी को मालूम है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसका नेतृत्व किया था। कारण क्या था? तो अंग्रेजों द्वारा उस क्षेत्र में लगान में वृद्धि कर दी गई थी। परिणाम क्या हुआ? तो किसानों ने कर देने से इनकार कर दिया। और लास्ट एक महत्वपूर्ण पॉइंट कि इसी आंदोलन के दौरान महिलाओं ने, जो वहाँ की बारदौली की महिलाएं थीं, उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की थी। गदर आंदोलन एट्थ क्वेश्चन हमारा है। इसका प्रारंभ कब हुआ? 25 जून 1913। कहाँ से हुआ? सैन फ्रांसिस्को। प्रवर्तक इसके कौन थे? सोहन सिंह भाकना और लाला हरदयाल इसके मुख्य प्रवर्तक थे। थर्ड पॉइंट हमने लिया है अन्य सदस्य। अन्य सदस्यों में महेंद्र प्रताप, बरकतुल्ला, केसर सिंह थतगढ़ आदि शामिल थे। फोर्थ, इसका उद्देश्य क्या था? तो विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलन द्वारा अंग्रेजों का विरोध करना, अर्थात क्रांतिकारी गतिविधियां विदेशों में संचालित करना, साथ ही साथ इनका किनका अंग्रेजों का विरोध करना इसका उद्देश्य था। लास्ट पॉइंट, पत्रिका। गदर आंदोलन या जो गदर पार्टी थी, संगठन था, उसने हिंदुस्तान गदर पत्र भी निकाला और उसके माध्यम से अपने आंदोलन का प्रचार प्रसार भी किया। नाइन्थ हमारा प्रश्न था पाइका विद्रोह। पाइका विद्रोह कब हुआ? 1817 में हुआ, 1817। देखिए यह क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्षेत्र इसका खुर्दा क्षेत्र उड़ीसा में है। कारण क्या था? तो अंग्रेजों द्वारा पाइक जनजाति के जो किसान थे उनका शोषण करना। नेतृत्वकर्ता की बात करें, बक्सी जगबंधु विद्याधर इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे। और लास्ट पॉइंट विशेष, यह अंग्रेजों के विरुद्ध प्रथम संगठित किसान विद्रोह था, अर्थात अंग्रेजों के विरुद्ध जो किसान संग, किसान आंदोलन हुए इससे पूर्व भी हुए, लेकिन यह प्रथम संगठन संगठित किसान विद्रोह था। अभी 2017-18 में इसको प्रथम राष्ट्रीय आंदोलन देने की बात भी कही गई थी, इस कारण यह न्यूज़ में था और इसके महत्व को बढ़ा दिया गया। पूना समझौता कब हुआ? 26 सितंबर 1932 को यह हुआ। कहाँ हुआ? पुणे की यरवदा यरवदा जेल, गांधी जी इसमें बंद थे तो पुणे की यरवदा जेल में पूना समझौता हुआ। किसके मध्य? गांधी जी और अंबेडकर साहब के मध्य यह हुआ। परिणाम क्या हुआ इसका? पहला परिणाम कि दलितों के लिए पृथक निर्वाचन जो था वो समाप्त कर दिया गया।
दूसरा, प्रांतीय विधानमंडल में दलितों के लिए 148 सीटें तथा केंद्रीय विधानमंडल में 18 प्रतिशत सीटें आरक्षित की गईं। अर्थात अब 148 सीटें प्रांतों में दलितों के लिए आरक्षित होंगी और केंद्रीय विधानमंडल में 18 प्रतिशत सीटें आरक्षित की गईं। इस तरह हमने देखा, आप इन मार्क्स को जो 420 मार्क्स के थ्री मार्क क्वेश्चन MPPSC मुख्य परीक्षा में आते हैं, उन्हें ध्यान में रखिए और एक अपना टारगेट सेट कीजिए कि हमें इनमें से कितने अंक प्राप्त करना है। मिनिमम आपको 320 320 जो लक्ष्य हमने रखा है मिनिमम का है, जो कि 350 तक भी हो सकता है। साथ ही अब आपकी जो वीडियो है वो निरंतर कंटिन्यू रह, कंटिन्यू रहेंगी और कल से आपकी अन्य वीडियो थ्री मार्कर या अन्य सब्जेक्ट की थ्री मार्कर क्वेश्चन भी स्टार्ट किए जाएंगे। जय हिंद, धन्यवाद।
Like a Hellcat.